नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। छत्तीसगढ़ में विभिन्न रेगुलर पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत दोस्तों आप लोग बिना परीक्षा दिलाए सरकारी नौकरी पा सकते हो। तो इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, किस प्रकार से आप लोगों का चयन किया जाएगा, पूरी डिटेल्स में विस्तार पूर्वक इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। विज्ञापन जारी किया कार्य मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला मुंगेली छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत रेगुलर पदों पर सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। और दोस्तों, जो छत्तीसगढ़ के 28 जिले के अभ्यर्थी अगर इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे 30 जून 2022 शाम 5 बजे तक ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों, आप लोग इसी के नीचे पद का नाम देख सकते हो। ड्रेसर ग्रेड एक को प्रति माह वेतन दिया जाएगा पाँच हजार दो सौ रुपये से लेके बीस हजार दो सौ रुपये तक और प्लस में उन्नीस सौ रुपये दिया जाएगा। आरक्षित के दस पद पर भर्ती किया जाएगा। अनुसूचित जाति के पाँच पद, अनुसूचित जनजाति के दो पद और पिछड़ा वर्ग के तीन पद पर भर्ती किया जाएगा। इस प्रकार दोस्तों टोटल ड्रेसर ग्रेड एक के बीस पद पर भर्ती किया जाएगा। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास विज्ञान विषय के साथ में। इसी के साथ ऑर्थोपेडिक कम ड्रेसर का पैरामेडिकल प्रशिक्षण उत्तीर्ण होना चाहिए। इसी के साथ पैरामेडिकल काउंसिल में ड्रेसर के रूप में जीत पंजीयन होना चाहिए छत्तीसगढ़ से। ड्रेसर ग्रेड दो को प्रति माह वेतन दिया जाएगा पाँच हजार दो सौ रुपये से लेके बीस हजार दो सौ रुपये तक। ग्रेड पे दिया जाएगा अट्ठारह सौ रुपये। टोटल एक पद पर भर्ती किया जाएगा। इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए किसी मान्यता प्राप्त मंडल से दसवीं परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। इसी प्रकार ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक पुरुष के लिए टोटल उनतीस पद पर भर्ती किया जाएगा। आरक्षित के चौदह पद, अनुसूचित जाति के सात पद, अनुसूचित जनजाति के तीन पद और बैकलॉग के एक पद पर भर्ती किया जाएगा। टोटल जो भर्ती किया जाएगा ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक पुरुष के लिए उनतीस पद पर भर्ती किया जाएगा। और इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं परीक्षा पास होना चाहिए विज्ञान विषय के साथ में। और दोस्तों यहाँ पर अन्य योग्यता दिया गया, आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला के टोटल दो पद पर भर्ती किया जाएगा। प्रति माह वेतन दिया जाएगा पाँच हजार दो सौ रुपये से लेके बीस हजार दो सौ रुपये तक। ग्रेड पे दिया जाएगा बाईस सौ रुपये। इस पद के लिए जो शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास। इसी के साथ शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के रूप में अट्ठारह माह या चौबीस माह का प्रशिक्षण उत्तीर्ण होना चाहिए और छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में महिला स्वास्थ्यकर्ता के रूप में। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, जब भी आप लोगों को समझ में आने वाला है कि कौन इन पदों के लिए पात्र है और अपात्र है। इन पदों के लिए जो भी इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं वो छत्तीसगढ़ राज्य के मूल निवासी होना चाहिए और इन पदों के लिए न्यूनतम आयु होना चाहिए 18 वर्ष और अधिकतम आयु होना चाहिए 35 वर्ष। जो छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी हैं उन्हें आयु सीमा में छूट दिया जाएगा।
और बेहद ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि बिना परीक्षा दिलाए आप लोग सरकारी नौकरी पा सकते हो, तो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो शैक्षणिक तकनीकी योग्यता का पचासी प्रतिशत अंक, बारहवीं के लिए पचास प्रतिशत अंक एवं तकनीकी के लिए पैंतीस प्रतिशत अंक दिया जाएगा। इसी प्रकार अगर आप लोगों को अनुभव है तो आप लोगों को पंद्रह अंक दिया जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आप लोगों का फाइनल मेरिट सूची जारी किया जाएगा और आप लोगों का चयन किया जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोगों को अनुभव है, अगर आप लोगों ने कोविड नाइन्टीन के समय कार्य किया है तो उसके लिए आप लोगों को अतिरिक्त नंबर दिया जाएगा। आप लोग यहाँ पर फॉर्म देख सकते हो, अनुभव प्रमाण पत्र है, इसे आप लोगों को भर देना है। और इसी के नीचे दोस्तों जो आवेदन पत्र है वो भी यहाँ पर डिटेल से बताया गया है कि क्या-क्या चीज़ आप लोगों को यहाँ फिल करना है और आवेदन आप लोगों को ऑनलाइन के माध्यम से करना है। आप लोग यहाँ पर डिटेल से पढ़ सकते हो कि क्या-क्या आप लोगों को इस आवेदन पत्र में फिल करना है, भरना है। और दोस्तों सभी पदों के लिए आप लोगों को अलग-अलग ऑनलाइन आवेदन करना होगा। मैं उसका वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों जो भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आप लोगों को जानना बहुत ही महत्वपूर्ण था वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके और अच्छे से पढ़ सकते हो। और अगर आप लोगों के पास इस विज्ञापन से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।